हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज के इस वीडियो में हम chapter 3 pair of linear equation in two variable exercise 3.2 का सेकंड क्वेश्चन लेकर आए हैं। हमारा सेकंड क्वेश्चन इस टाइप से है, on comparing the ratio A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two, find out whether the line representing the following pair of linear equations intersect at a point, are parallel and coincident. हमारे पास तीन क्वेश्चन गिवन है। हम ये पता करेंगे कि पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन क्या इंटरसेक्ट हो रही है, क्या ये लाइन पैरेलल है कि कोइंसिडेंट हो रही है। देखिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास गिवन है five x minus four y plus eight is equal to zero, seven x plus six y minus nine is equal to zero. Friends चलिए अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम इस दोनों इक्वेशन को कंपेयर करना पड़ेगा। हम इस टाइप से लिखते हैं, on comparing, on comparing with the equation. किस इक्वेशन के साथ कंपेयर करें तो हम इसे कंपेयर करेंगे a one x plus of b one y plus c one is equal to zero, a two x plus b two y plus c two is equal to zero. ये गिवन इक्वेशन को दोनों लीनियर इक्वेशन की ये दो जनरल फॉर्म वाली इक्वेशन के साथ कंपेयर करेंगे। तो जब हम कंपेयर करेंगे तो हमें क्या मिल रहा है, देखिए ए वन का वैल्यू हमारा है यहाँ पर फाइव, बी वन की वैल्यू हमें मिल रही है minus four, B one y का कोफिशिएंट होता है तो minus four, c one constant term है, देखिए यहाँ पर कांस्टेंट टर्म एट दिया है, c one is equal to eight. Now a two is equal to seven, देखो सेकेंड इक्वेशन का ए टू एक्स का कोफिशिएंट जो है वो सेवन है, वाई का कोफिशिएंट सिक्स है, that means b two is equal to six, और कांस्टेंट टर्म जो है वो माइनस नाइन है, c two is equal to minus nine. अब दो ये हमने कंपेयरिंग कर लिया। अब हम इनके रैशो देखते हैं। तो देखिए रैशो देखेंगे इस टाइप से, a one upon a two, a one upon a two होगा फाइव अपॉन सेवन। देखिए फ्रेंड फाइव अपॉन सेवन हो गया, ठीक है। B one upon b two जो हो रहा है वो हो रहा है minus four upon six, minus four upon six को माइनस टू अपॉन थ्री भी लिख सकते हैं, ठीक है। और c one upon c two की जो वैल्यू आ रही है वो है एट अपॉन माइनस नाइन।
ठीक है, अब यहाँ पर जो हो रहा है, यहाँ पर जो रेशो है मतलब A one upon A two five upon seven है, B one upon B two minus two upon three आया, और A one upon A two का ratio B one upon B two के इक्वल नहीं है। देखिए रेशो इक्वल नहीं आ रहा है, तो देयरफॉर हम ऐसा लिख सकते हैं, here A one upon A two is not equal to B one upon B two. देखिए A one upon A two B one upon B two के इक्वल नहीं है। इस कंडीशन में क्या होता है, इस कंडीशन में हम ऐसा लिख सकते हैं, the pair of linear equation has unique solution. जो दोनों लाइन का पेयर है, इन दोनों लाइन से जो लीनियर इक्वेशन है उनका यूनिक सॉल्यूशन है, has unique solution. Unique solution के साथ ही लाइन इंटरसेक्ट करेगी, the lines are intersect at a point. किसी एक पॉइंट पर लाइन क्या करेगी, इंटरसेक्ट करेगी। फ्रेंड्स चलिए अब हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए अब हमारा जो सेकंड क्वेश्चन है वो इस टाइप से है, nine x plus three y plus twelve is equal to zero, eighteen x plus six y plus twenty four is equal to zero. Friends इसे भी हम पहले कंपेयर करेंगे। ऑन कंपेयरिंग, कंपेयर करने पर कौन सी इक्वेशन के साथ कंपेयर करते हैं तो जनरल फॉर्म लिख लेते हैं, A one x plus of B one y plus of C one is equal to zero, A two x plus B two y plus C two is equal to zero. देखिए दोनों जनरल फॉर्म लिख लिया है। देयरफॉर अब जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास इस टाइप से आएगा, A one is equal to nine, A one जो कि एक्स वन, एक्स का कोफिशिएंट है वो नाइन हो गया, बी वन की वैल्यू है थ्री, देखिए ये बी वन होता है तो ये वैल्यू थ्री है, C one is equal to twelve, C one की value twelve, and A two is equal to, A two का वैल्यू हो गया eighteen, B two is equal to six, C two is equal to twenty four. देखिए फ्रेंड्स हमने ए वन, बी वन और C one, A two, B two, C two निकाल लिए हैं। अब हम इसका रेशो देखते हैं, A one upon A two करेंगे, A one upon A two करेंगे which is nine upon eighteen आएगा, nine upon eighteen which is one upon two, one upon two होता है। B one upon B two थ्री अपॉन सिक्स, देखिए थ्री अपॉन सिक्स ये भी वन अपॉन टू हो गया। और c upon c one upon c two निकालते हैं तो ये हो गया ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी फोर। देखिए ये भी डिवाइड करने पर वन अपॉन टू आ जाता है। देयरफॉर जो कंडीशन आ रही है वो इस टाइप से आ रहा है कि a one upon a two equal to b one upon b two equal to c one upon c two. If a one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two, इस कंडीशन में हम इसे लिखते हैं इनफाइनाइट, इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन। इसे हम इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन मानते हैं और इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन की कंडीशन में जो लाइन है वो कोइंसिडेंट करती है, तो हम लिख सकते हैं the lines are, lines are coincident. ये दोनों लाइन जो है वो कोइंसिडेंट करेगी। फ्रेंड्स अब हम हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए अब हमारा थर्ड क्वेश्चन जो दिया है वो इस टाइप से है, six x minus three y plus ten is equal to zero, two x minus y plus nine is equal to zero. देखिए इसे भी कंपेयर करते हैं हम पहले ऑन कंपेयरिंग, इसे कंपेयर करेंगे इक्वेशन कौन सी, a one x plus of b one y plus c one is equal to zero, a two x plus b two y plus c two is equal to zero. देखिए देयरफॉर ए वन का जो वैल्यू आएगा, ए वन इज सिक्स, देखिए यहाँ पर एक्स का कोफिशिएंट सिक्स, ये ए वन है, ए वन सिक्स है, b one is equal to है माइनस थ्री, सी वन का वैल्यू जो है वो है ten, c one is ten, a two is two, a two की value two, b two is equal to, b two की वैल्यू माइनस वन आएगा, वाई का कोफिशिएंट माइनस वन है, माइनस वन आ गया, c two is equal to nine, ये कांस्टेंट है नाइन, ठीक है, सी टू का वैल्यू नाइन है। अब इनके रेशो को चेक करते हैं, a one upon a two that means six upon two करते हैं तो सिक्स अपॉन टू करने पर थ्री हमें मिलेगा। हम b one upon b two value करते हैं तो minus three upon minus one, देखिए माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, हमें अगेन थ्री मिला। और जो c one upon c two करेंगे, c one upon c two जो कि है टेन अपॉन नाइन। देखिए कंडीशन क्या आ रही है, यहाँ पर कंडीशन आ रहा है a one upon a two equal to b one upon b two but not equal to c one upon c two. देखिए फ्रेंड अगर ऐसा कंडीशन आता है कि a one upon a two equal to b one upon b two but not equal to c one upon c two, ये कंडीशन रहती है नो सॉल्यूशन की।
ठीक है, ये कंडीशन हमारी नो सॉल्यूशन की, और इस केस में नो सॉल्यूशन जहाँ होता है दी लाइंस आर पैरेलल, जो लाइंस होती है वो पैरेलल होती है, given lines are parallel to each other.